अबू मोहम्मद साहब आपकी तरफ आऊँगा। मैं इस पे आने से पहले आपको एक बात बताऊँ, एक दफ़ा ये मैं मैं ट्राई कर चुका हूँ पर्सनली कि इस तरह से एक लड़का था, चौक पे मांग रहा था, मैंने उसे पूछा, मैं रुक गया एक दिन, पता नहीं किस मूड में था मैं, मैंने मैंने गाड़ी रोक ली, मैं खड़ा हो गया, मैंने कहा मैंने कहा तुम वाकई ये हो जो तुम बने हुए हो या तुम लड़के हो? तो उसने कहा फैसल भाई मैं लड़का हूँ। तो मैंने कहा फिर ये क्या कर रहे हो तुम? तो उसने कहा क्या करूँ, काम नहीं है, ये नहीं है। तो उन दिनों मेरी प्रोडक्शन चल रही थी, मैंने कहा आ जाओ ऐसे स्पॉट काम करो सेट पे, नहीं भी नहीं भी महीने का आराम से पच्चीस तीस हज़ार रुपया तो मिल जाता है, खाना पीना अलग है, तो घर वालों को सपोर्ट करना है तो ये कर लो। भाई वो दो दिन आया, तीसरे दिन गायब हो गया, आज तक नहीं नज़र आया। सो ये जो इस तरह के लोग हैं जो आ, ये भीख मांग रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, और ये इन्होंने कहा कि ये जो कमज़ोर अकीदे के लोग होते हैं जिनको ये डर लगता है कि इनकी बद्दुआ ना लग जाए या इस तरह की चीज़ हो जाए, ये कैसे सिस्टम इसका सही होगा, ये मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूँ।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक छोटी सी वसीयत सुनाना चाहता हूँ आपको। मैं, हमारे एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग हैं, मैं किसी ज़माने में उनकी खिदमत में हाज़िर हुआ तो मैंने कहा हज़रत कोई वसीयत फरमा दे। तो उन्होंने मुझे फरमाया बेटा ज़िंदगी में हमेशा उस नेकी को तलाश करो जिसे लोग नेकी समझना छोड़ गए हों। तो वापस आकर मैंने जो काम किया, मैंने शायद पहले भी आपको बताया था कि ये जो बच्चे छोटे छोटे बच्चे चौकों पे चौराहों पे मांगते हैं, इन बच्चों को मैं कभी कभी ऐसा होता है कि मौका पाकर हमने एक ग्रुप बनाया हुआ है उलमा इकराम का, हमारा एक सिस्टम है, हम बच्चों को उठाते हैं, उनके वालिदैन को पकड़ते हैं, उनसे कहते हैं यार अगर आप इजाज़त दो, कितने पैसे, ये इतने पैसे हम तुम्हारे घर में दे देंगे।
जी जी माशाअल्लाह
इस वक्त हमारे पास ये जिनको आप कहते हैं ना चंगड़ लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, मांगने वाले भिखारी, इनके बच्चों में से हमारे पास तीन क्लासें हैं हिफ्ज़ की चल रही हैं, और अल्लाह के फ़ज़ल करम से गुज़श्ता पाँच साल से ये सिस्टम चल रहा है, अठारह बच्चे हाफिज़ कुरान हो चुके हैं।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
अब इसी निज़ाम के तहत होना तो ये चाहिए था कि गवर्नमेंट का कोई इदारा होता, मगर गवर्नमेंट ने जितने इदारे बनाए हुए हैं वो कितने अच्छे चल रहे हैं ये आपको भी पता है, मुझे भी पता। गवर्नमेंट इस इदारे के नाम पे कोई नया इदारा बनाएगी तो वहाँ कुछ और लोगों का रिस्क लग जाएगा, इन लोगों को फिर भी कुछ नहीं मिलेगा।
हाँ ਉਹ ਸਾਰੀ ਗੱਲਾਂ ਛੱਡੋ, ਵੀਹ ਤੇ ਮਾਲੀ ਲੱਗ ਜਾਣੇ ਨੇ ਉੱਥੇ, उस बिल्डिंग के बीस माली होंगे।
जी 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 हाँ जी हाँ जी
एक नसीहत मैं भी कर दूं, इन बच्चों के पास जाने से पहले खुदा का वास्ता है, अपनी जान की हिफाजत का पूरा सिक्योरिटी इंतज़ाम लेके जाया करें। बड़ा ज़बरदस्त इनका ठेकेदारी निज़ाम होता है, पीछे माफियाज होती हैं, कहीं कोई आपको नुकसान ना पहुंचा दे, ये हमारी नसीहत।
जी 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 तो मैं ये कर रहा था कि होना तो ये चाहिए था।
जी।
दूसरी बात, अगर ऐसा कोई नहीं है तो जितने बड़े लोग देखें, बहुत बड़ी ट्रांसमिशन में, बहुत बड़े चैनल पे हम बैठे हुए हैं, बड़े बड़े कारोबारी लोग हैं और वो इसी नेकियां तलाश कर रहे होते हैं। आप एक एक बंदे को पकड़ें और उनको अपने यहाँ हुनर सिखाएं। मेरे एक दोस्त हैं, मैं नाम नहीं लेता, उन उन्होंने मुझसे पूछा यार मेरी वालदा बहुत ज़्यादा बीमार है, मुझे कैंसर हो चुका। मैंने कहा आप कोई ऐसे दो बंदे पकड़ें उन्होंने इसी तरह के दो बंदे अल्लाह ताला ने उनको दे दिए, उन्होंने ले जाके उनको, वो इस वक्त बेहतरीन लेदर के कटिंग मास्टर हैं, लेदर का काम करते हैं।
वाह वाह,
उनकी वो कहने लगे यार हम तो एहसास महरूमियों के शिकार हैं ना, ये जितने लोग हैं। अब अगर वो नहीं भी आते, जिस तरह यहाँ बात पहले भी हुई कि जनाब वो सिस्टम से निकलना, उनकी मेमोरी डेवलप हो चुकी है। अगर उनको ज़्यादा पैसे मिले, इज़्ज़त मिले, वो दिन को अपने यूनिफॉर्म में काम करें, शाम को इज़्ज़त से अपने घर जाएं और वो बेहतरीन अच्छी गाड़ी हो, कन्वेंस हो, खाना हो, वो क्यों नहीं करेंगे। अब उनको सत्तर सत्तर अस्सी हज़ार अस्सी हज़ार रुपया जब महीने की तनख्वाह मिलने लगी, उसके सवाब में क्या हुआ, जिस दोस्त को कैंसर हुआ था वो कैंसर फ्री हो गए। हम वही नेकी करना चाहते हैं जो नज़र आती है, ऐसी नेकी नहीं करना चाहते। इन लोगों को उठाया जाए, गवर्नमेंट को ये इदारा बनाए, गवर्नमेंट नहीं है तो ऐसे लोग बड़ी तादाद में मौजूद हैं जिनके पास बड़े बड़े तालीमी इदारे हैं, एक नहीं कई कई इदारे हैं, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां हैं, बड़ी बड़ी शिपमेंट है, बड़ा बड़ा निज़ाम है।
बिल्कुल,
वो ऐसे लोगों को काम, ऐसे लोगों को लाएं, उन्हें इज़्ज़त दें, उन्हें तनख्वाह दें, उन्हें सैलरी दें, उन्हें रिहाइश दें। उस तबके को भी पता चले कि ये हम इन्हीं की तरह इंसान हैं और ये हमें इंसान ही समझते हैं।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
पूरा साल इंतजार था मुझे इस रमजान में। तीस दिन, छह टीम्स, बारह कंटेस्टेंट्स और कैश का पहाड़। अब गेम वो होगा जिसे आपका नेम है, <laughs> जिसने जो करना था कर लिया। लाखों अवाम को देने का जिम्मा हमने है सर। शोर गूंजेगा हर गली, नुक्कड़ और दुकान। रमजान लीग बनेगी आपकी पहचान। नारा लगेगा तो पारा चढ़ेगा।
गेम शो ऐसे चलेगा रमजान लीग रोजाना शाम सात बजे सिर्फ बोल एंटरटेनमेंट पर।
बोल एंटरटेनमेंट के शोज देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।